असलाम अलेकों आज हम बनाएंगे चिकन में क्रोणी पहले कड़ाई लें उसमें ओइल गरम करें लग्सन अध्रक और सबस मिर्चों का पेश थोड़ा प्राईगर लें अब हम इसमें यह डालेंगे चिकन क्यूब्स कटिंग यह बॉनलेस चिकन यह एक अलग अन्दाज में बनेगी चिकन मिकरोणी अमीद है कि आपको पसंद आएगी अब चिकन फ्राई करें थोड़ा सा इधर हम मिकरोणी को बाल लेंगे दो पैपिट इधर चिलिए दो चमच ऑईल कुकिंग ऑईल करें दो चमच नमक डाल लें जिसे से यह बाईल अच्छी हो जाएंगे और अलग लग रहेंगे जूड़ेंगी आपस में यह चिकन फ्राई हो रहा है इसके पानी छोड़ दिया जब इसका पानी खुशक हो जाए और अच्छी तरह चिकन गाल जाए तो फिर बाकी इसका ब काली मिर्च, सफेद जीरा, नमक और गरम मसाला और दो टमाटर क्यूर्ज में कटिंग करके इसके बीज हमने निकाल देंगे अब हम इसमें बाकी मसाला जार डाल देंगे काली मिर्च, जीरा पॉर्डर, गरम मसाला और नमक अगर आपको इसमें नमक मिर्च कम लगे तो आप वाइट पेपर थोड़ी सी शामिल कर सकते हैं, एक टीस्पून यहाफ टीस्पून अपने हिसाब से मसाले रखें, अपने टेस्ट के साब से इसमें मसाले डालें, अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और मैकरोनी, अब हम इसमें डाल देंगे कैचप, कैचप डालकर हम इसे 5-10 मिनट के लिए दम पे रख रहेंगे, इसके बाद हम इसे डी शोट करेंगे, यह हमारी चिकन मैकरोनी त्यार है, आप वेज़िटेबल मैकरोनी भी इसी तरह बना सकते हैं, आप भी बनाए हमारे तरीके से, इन्शाला आपको बहुत अच्छी लगेगी, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सबस्क्राइब करें, अल्ला हाफिज,